हाय गाइस, तो हम Ram lala जी के दर्शन करके आ चुके हैं और हम जहाँ पे बैठे हुए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम वेटिंग एरिया पे बैठे हुए हैं। ये बहुत बड़ा वेटिंग एरिया है मंदिर परिसर के अंदर। वेटिंग एरिया में मेल्स एंड फीमेल्स वॉशरूम भी बने हुए हैं और आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा वेटिंग एरिया है। हमने थोड़ी देर रेस्ट किया, फिर हम चले गए ayodhya के हनुमानगढ़ी में। जब हम हनुमानगढ़ी के पास पहुँचे तो आप देख सकते हैं कि ये जो इतने सारे लोग हैं, ये सारी लाइनें लगी हुई है मंदिर में दर्शन करने के लिए। तो हमें तो पता चल ही गया था कि शाम तक हमारा नंबर नहीं लगने वाला है। फिर हमने डिसाइड किया कि हम शाम को ही आएंगे हनुमानगढ़ी हनुमान जी के दर्शन करने के लिए। एंड गाइज, मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आपने देखा था कि जब हम Ram ji के दर्शन करने जाते हैं तो मंदिर परिसर में कितनी ज़्यादा भीड़ होती है, लेकिन जब आप काउंटर में अपना सामान सबमिट कर देते हैं और उसके बाद थोड़ी ही दूर में आपको लाइन से जाना होता है। सारे मेल्स की तीन चार लाइनें होती हैं अलग अलग और फीमेल्स की अलग अलग लाइनें होती हैं तीन चार, जिसके कारण दर्शन करने के लिए बिल्कुल भी धक्का मुक्की नहीं होती है और सभी लाइनें आराम से जाती है Ram lala जी के दर्शन करने के लिए। क्योंकि जब भी हम दूसरे मंदिर पे जाते हैं जहाँ पे इतनी ज़्यादा भीड़ होती है तो वहाँ पे बहुत धक्का मुक्की होती है और जब आप दर्शन करने के लिए जाते हो तो आप ठीक से दर्शन भी नहीं कर पाते। लेकिन यहाँ के मंदिर में सब आराम से लाइन से जा रहे थे, बिना धक्का मुक्की के जा रहे थे। और आप जब Ram ji के सामने पहुँचते हो तो आपको तुरंत भी वहाँ से नहीं हटाया जाता, आप आराम से दर्शन कर सकते हो Ram ji के। अब शाम होने वाली है और हम जा रहे हैं saryu Nadi, क्योंकि saryu Nadi में आरती का टाइम होने वाला है। हम Ram ji के मंदिर के पास से saryu Nadi पैदल ही जा रहे हैं। तो गाइज़, आप देख सकते हो कि यहाँ पर बहुत बड़ी वीणा लगी हुई है, लगभग चालीस फीट की। तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि saryu Nadi के पहले पड़ता है Lata Mangeshkar chowk और इसी वीणा के कारण ये चौक को Lata Mangeshkar chowk कहा जाता है। फाइनली हम पहुँच गए saryu Nadi के पास। तो यहाँ पर भी एक कुंड बना हुआ है, उस कुंड के बारे में मैं तो आप लोगों को आगे की वीडियो में बताऊंगी। हम दिन के उजाले में निकले हुए थे saryu Nadi आने के लिए और आप देख सकते हैं कि हमें आते आते शाम हो चुकी है। फिर भी हमें आने में थोड़ी सी देर हो गई क्योंकि हम जब गए तो आरती स्टार्ट हो चुकी थी। एंड गाइज, आप लोगों को मैं बता देती हूँ कि Ram ji के मंदिर और saryu Nadi के जो बीच का जो डिस्टेंस है वो लगभग दो किलोमीटर का है।
हम दो किलोमीटर पैदल चल के आए हैं, इसलिए हमें थोड़ा सा लेट हो गया। I hope guys कि आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हो। अगर अच्छी लग रही हो और आप लोगों को ayodhya के बारे में थोड़ी सी नॉलेज मिल रही हो, अगर आप ayodhya आना चाहते हैं तो मेरी वीडियोस से आपको थोड़ी सी भी हेल्प हो रही हो, तो गाइस आगे की वीडियोस के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को सबसे पहले मेरी वीडियोस मिल सके। Bye guys.